ग्रावी चेटर के बांसघाऋ और गोला सरकल चेटर के सभी थानाचेटर में माद दुरुगा के इस्ताफित की गई मूर्तियों को आयो ज़ोतों दोबारा थानाचेटर इस्तित विविन नदियों और तलावों में धूम दामसे विसरजित किया जा रहा है इस समद में सीयो बाजगाव नितेश सिंग ने बताया कि सरकेल शेतर के मलाओ चंदा घाट इस्तित राप्ती नदी और कोड़ी राम इस्तित आमी पुल सहित विबिन अस्थानों पर मूर्तियों को भी सरजित किया जा रहा है इस दोरान आम जन्मानस ने मूर्तियों भी सरज रखागया इस समद में गोरवपुनी से बात करते हैं वे सीयो बांस का उनितेश सिंग और सीयो गोला श्याम देव ने बताया कर दो कर दो को दो कर दो खबातों जाए दिए निर्देश चंदा घाट जो बेली पार साने में एक आमी नदी का पुल होता है वो बांस गाउं में और शेष उसकी अन्य जो गोला जा जाके और बडल गंज में मूर्तियों सर्जित होती है जो भी कम रखी गई है और बेली पार दाना चेत्र में अस्वन पार और रकट और गचपुर में जो राप्ति नदी है इसके किनारे मूर्ति विसाजन होता है तो वहां पुलिस फोर्स न्यूक्त कर दी गई है साथ साथ यह भी निर्देश है कि वहां पर लाइट की वस्ता जो सिविल साइट से कराई जाएगी उसके नुरूप देखें और गोताखोरों को वहां रखें मौजूद और लगातार निरंतर डूटी पर हैं सम्झा मुझा के और सही तरीके से उसका मूर्ति विसर्जित हो रही है च मैं भाल गंज में मुक्ति पत है वहां पर विसर्जित के लिए बयुस्ता की गई है और बेरीकेटिंग् की विसृट़र गाट पर की गई है नाहों से गोता खोर की बयुस्ता की गई है जिसे कोई दूरघटना के सितिमें तत्काल हमारे गोता खोर एक्टू India ना होने गई है और हम सब सारे लोग इसको लग के विसर्जन सकुसल संपन कराएंगे गोला सरकिल छेत्र में कुल डेड़ सो मूर्तियां हैं 150 की संख्या में मूर्तियां हैं जिसमें सदिकान साज भी सर्जित होंगे दो-चार मूर्तियों मूर्तियों के बारे में यह कहा जा रहा है कि वो कल लिया पर्सों भी सर्जित होंगी